नमस्कार बच्चों, ये हमारा Sanskrit mock test live series का बारहवां भाग है, जिसमें हम डेली संस्कृत के विभिन्न विषयों से संबंधित, जैसे व्याकरण, काव्य, साहित्य, इनसे संबंधित प्रश्नों को लेकर आते हैं, जो कि पिछले जो भी ugc net या डीएसएसबी, केवीएस या स्टेट एग्जामों में आरपीएससी एक्स्ट्रा में पूछे गए हैं, उन प्रश्नों को हम मॉक टेस्ट में शामिल करते हैं और जिनके लिए हम प्रत्येक प्रश्न के लिए हम 10 सेकंड का समय आपको देते हैं। इसके अंदर बहुत से बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं और अपनी तैयारी को परखते हैं। ये एक मॉक टेस्ट सीरीज है, तो इसलिए आपको खुद को जांचना है, परखना है, इस जिससे कि आपका जो जुलाई में ugc net exam होने वाला है उसके लिए आप स्वयं को जांच सकें, परख सकें। इसलिए सभी बच्चे इसमें भाग लें और अपने प्रश्नों के उत्तर जरूर दें। तो सबसे पहले सभी बच्चे इस वीडियो को लाइक कर लें और अपने जो आपके स्टडी रिलेटेड ग्रुप हैं उनमें इसको शेयर कर दें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकें, भाग ले सकें। सभी बच्चे इसको शेयर कर लें। और जो बच्चे लाइव आ चुके हैं उनको मेरी तरफ से राम राम, नमस्कार, नमो नमः। और आप अब तैयार हो जाइए, जो पहला प्रश्न है वो आपके सामने आ रहा है। पहला प्रश्न है हमारा, योग सूत्रानुसारेण कैवल्यम भवति। योग सूत्रानुसारेण कैवल्यम भवति पुरुषार्थ शून्यता, गुण शून्यता, स्वरूप शून्यता या पुरुषार्थ शून्यानाम गुणानाम स्वरूप प्रतिष्ठा। योग शास्त्र के अनुसार कैवल्य क्या है? यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा फोर्थ, पुरुषार्थ शून्यानाम पूर्णानाम स्वरूप प्रतिष्ठा। कि योग सूत्रानुसारेण कैवल्यम किम भवति? पुरुषार्थ शून्यानाम गुणानाम स्वरूप प्रतिष्ठा। और अगर हम योग सूत्र के बारे में बात करें तो योग सूत्र जो योग दर्शन का मूल ग्रंथ है, यह छह दर्शनों में से एक शास्त्र है और योग शास्त्र का एक ग्रंथ है। इसकी जो रचना है वो तीन हजार साल, तीन हजार साल पहले पतंजलि जी के द्वारा की गई थी। और इसके अंदर जो योग है वो आठ अष्टांग योग का वर्णन किया गया है। वो कौन-कौन से हैं? यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। ये अष्टांग योग कहे गए हैं। तो योग सूत्रकार पतंजलि जी हैं और इस प्रश्न का उत्तर है हमारा फोर्थ, पुरुषार्थ शून्यानाम गुणानाम स्वरूप प्रतिष्ठा। तो अगला प्रश्न है हमारा, बौद्ध मते सतह लक्षणम भवति। बौद्ध मते सतह लक्षणम भवति अर्थक्रियाकारित्वम, सत्यत्वम, अस्तित्वम या मिथ्यात्वम।
बौद्ध मत में सत का लक्षण क्या है? यहाँ पर हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन है अर्थ क्रियाकारित्वम, ये ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा। बौद्ध मते सतह लक्षणम किम? अर्थ क्रियाकारित्वम। तो यहाँ हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन है वो सही है। अगला प्रश्न है, माध्यमिक मतानु <clears throat> माध्यमिक मतानुयायी अनुयायिनः बौद्धाः कस्य वादस्य पोषकाः? माध्यमिक मतानु अनुयायिनः बौद्धाः कस्य वादस्य पोषकाः? सॉरी बाह्यार्थ शून्यवादस्य, सर्वशून्यवादस्य, बाह्यार्थ अनुमेयवादस्य या बाह्यार्थ प्रत्यक्षवादस्य। यहाँ पर हमारा सेकंड ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, सर्वशून्यवादस्य। माध्यमिक मतानुयायिनः बौद्धाः कस्य वादस्य पोषकाः? सर्वशून्यवादस्य। अगला प्रश्न है, हीनयान मतस्य एक भेदः अस्ति। हीनयान मत का एक भेद है, माध्यमिक शून्यवाद है, सौत्रांतिक है, योगाचार है या सर्वशून्यवाद है। जो हीनयान है वो बौद्ध धर्म की एक प्राचीन शाखा है, हमें मालूम है। तो इसके जो उनका भेद है, कौन कौन से भेद है हीनयान के, और उनमें से जो दिया गए हैं इनमें से कौन सा भेद है उसके बारे में हमें बताना है। जो बौद्ध धर्म के दो हैं हमें पता है वो कौन कौन से हैं, हीनयान और महायान। और जो यहाँ पर पहले प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं, यहाँ पर हमारा प्रश्न का उत्तर कौन सा होगा, सौत्रांतिक है। कि जो हीनयान है इसके दो भेद हैं बताए गए हैं, कौन कौन से, वैभाषिक और सौत्रांतिक। एक है वैभाषिक, तो यहाँ पर ये पूछा गया कि इनमें कौन सा एक भेद है, क्योंकि ये तो हमारे भेद में नहीं है। तो दो भेद आते हैं, वैभाषिक या सौत्रांतिक। तो इनमें से यहाँ हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सेकंड, सौतांत सॉरी सौत्रांतिक है। हीनयान मतस्य एक भेद अस्ति, सौत्रांतिक है। अगला प्रश्न है, प्रसंग विपर्ययः किमुच्यते? प्रसंग विपर्ययः किमुच्यते? सद्भ्यः सत्सिद्धि, असद्भ्यः असत्सिद्धि, असद्भ्यः सत्सिद्धि या सद्भ्यः असत्सिद्धि। जो प्रसंग विपर्यय है उसको क्या कहते हैं? सद्भ्यः सत्सिद्धि, असद्भ्यः असत्सिद्धि या असद्भ्यः सत्सिद्धि या सद्भ्यः असत्सिद्धि।
यहाँ पर हमारा उत्तर हो जाएगा फर्स्ट, सद्भ्य सत्सिद्धि। प्रसंग विपर्यय किमुच्यते सद्भ्य सत्सिद्धि। तो यह हमारा पहला ऑप्शन जो है वो सही है। अगला प्रश्न है, बौद्ध मते स्कंधा कतिविध है? बौद्ध मत में स्कंद कितने प्रकार के हैं? द्विविध है, त्रिविध है, चतुर्विध है या पंचविध है? दो, तीन, चार या पांच। बौद्ध मत में जो स्कंद हैं वो पांच प्रकार के हैं। तो यहाँ हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही है। और अगर हम पांचों प्रकारों की बात करें तो कौन-कौन से हैं वो? रूप स्कंद, उसके बाद वेदना स्कंद, वेदना स्कंद, फिर संज्ञा स्कंद, उसके बाद संस्कार स्कंद और नंबर पाँच पर है विज्ञान स्कंद। ये कुल जो पांच स्कंद हैं। तो यहाँ पर हमारा उत्तर क्या है? पंचविध है, यानी कि पांच प्रकार के। वो कौन कौन से? रूप, वेदना, संज्ञा, संस्कार और विज्ञान। तो यहाँ हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, आर्हत दर्शने सम्यक दर्शनम किमुच्यते? तत्वार्थे श्रद्धा, नेत्रों सम्यक उपयोग है, ज्ञानेन्द्रियाणाम सम्यक क्रियाकारित्वम या सत्य दर्शनम। कि आर्हत दर्शन जो उसका सम्यक दर्शन क्या कहा जाता है? तत्वार्थ श्रद्धा, नेत्रों सम्यक उपयोग है, ज्ञानेन्द्रियाणाम सम्यक क्रियाकारित्वम या सत्य दर्शनम। यहाँ पर हमारा ऑप्शन जो है प्रथम वो सही हो जाएगा, तत्वार्थे श्रद्धा। आर्हत दर्शने सम्यक दर्शनम किमुच्यते? तत्वार्थे श्रद्धा। तो यहाँ फर्स्ट ऑप्शन जो है वो सही है। अगला प्रश्न है, जैन मते पुद्गलाः भवन्ति स्पर्शवन्तः, रसवन्तः, गंधवन्तः या स्पर्श रस गंध वर्णवन्तः।
कुकर में बना दो दलिया।
जैन मते पुद्गलाः भवन्ति स्पर्शवन्तः, रसवन्तः, गंधवन्तः या स्पर्श रस गंध वर्णवन्तः। तो यहाँ पर हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, स्पर्श रस गंध वर्णवंत है। तो यहाँ हमारा कौन सा ऑप्शन सही है? चौथा ऑप्शन यहाँ सही है। और उसमें हमें पता है कि जैन दर्शन के अनुसार उन्होंने तीन लोगों में छह द्रव्यों को मुख्य माना है कि इनके बिना कुछ भी संभव नहीं है, कुछ नहीं हो सकता इनके बिना। और वो कौन कौन से हैं छह द्रव्य जिनको लोक मूलभूत माना गया है? जीव, धर्मास्तिकाय, अधर्मास्तिकाय, पुद्गलास्तिकाय, आकाशास्तिकाय और काल।
तो यहाँ हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, जैन मते पुद्गला भवन्ति स्पर्श रस गंध वर्णवन्तः। तो अगला प्रश्न है हमारा, आर्हत दर्शने पंच महाव्रतेषु अपरिग्रहस्य भावना अस्ति। परिग्रहस्य न्यूनता, परिग्रहस्य शून्यता, ज्ञानेन्द्रियाणां स्व स्वविषयेषु राग द्वेषाभावता, अनावश्यकस्य त्याज्यता। कि आर्हत दर्शने पंच महाव्रतेषु अपरिग्रहस्य भावना अस्ति। परिग्रहस्य न्यूनता, परिग्रहस्य शून्यता, ज्ञानेन्द्रियाणां स्व स्व विषयेषु राग द्वेष भावता या अनावश्यकस्य त्याज्यता। यहाँ पर हमारा थर्ड ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, ज्ञानेन्द्रियाणां स्व स्व विषयेषु राग द्वेषा भावता। तो यहाँ जो थर्ड ऑप्शन है वो हमारा सही है। अगला प्रश्न है हमारा, अर्थ संग्रहस्य लेखको अस्ति। अर्थ संग्रहस्य लेखको अस्ति जैमिनिः, शबरस्वामी, लोगाक्षी भास्करः या कुमारिल भट्टः। इस प्रश्न का उल्लेख हम पहले कई प्रश्नों में संबंधित प्रश्न के तौर पर कर चुके हैं। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थ संग्रह के लेखक कौन है? लोगाक्षी भास्कर है। तो यहाँ हमारा थर्ड ऑप्शन जो है वो सही है कि जो अर्थ संग्रह है वो किसकी रचना है? लोगाक्षी भास्कर जी की रचना है। अगला प्रश्न है हमारा, महाभाष्यानुसारेण शब्दस्य परिभाषा अस्ति। महाभाष्यानुसारेण शब्दस्य परिभाषा अस्ति। गौरादित्य द्रव्य, गौरादित्य आदि द्रव्य है, चेष्टा रूप क्रिया द्रव्य शब्द है, शुक्ल नील पीत आदि रूप है, गुण शब्द है या प्रतीत पदार्थ को ध्वनि शब्द है। कि महाभाष्य के अनुसार शब्द की यहाँ पर क्या कौन सी परिभाषा है? महाभाष्यानुसारेण शब्दस्य परिभाषा अस्ति। गौरादित्य द्रव्य शब्द है, चेष्टा रूप क्रिया शब्द है, शुक्ल नील पीतादि रूप शब्द गुण शब्द या प्रतीत पदार्थ को ध्वनि शब्द है। यहाँ पर हमारा जो चौथा ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, प्रतीत पदार्थ को ध्वनि शब्द है कि शब्दस्य परिभाषा अस्ति प्रतीत पदार्थ को ध्वनि शब्द है। और अगर हम महाभाष्य के बारे में बात करें तो महाभाष्य जो है वो महर्षि पतंजलि द्वारा रचित है और पतंजलि ने पाणिनि के अष्टाध्यायी के कुछ चुने हुए सूत्रों पर भाष्य लिखा था, जिसे व्याकरण महाभाष्य का नाम दिया गया। महाभाष्य वैसे तो व्याकरण का ग्रंथ माना जाता है, किंतु इसमें कहीं-कहीं राजाओं, महाराजाओं एवं जनतंत्रों के घटनाचक्रण का वर्णन भी मिलता है। और इसके अंदर कुल चौरासी अध्याय हैं, जिसे चौरासी आहनिक भी कहा जाता है। और आहनिक का अर्थ होता है एक दिन में, यानी कि चौरासी दिनों में इसके अध्ययन के लिए कहा गया है। और उसके अंदर कुल चौरासी अध्याय हैं। और जो प्रथम अध्याय है वो है पसपसा, उसके नाम से जाना जाता है। और इस तरह से जो इसका शुभारंभ है, जो आरंभ है, किससे होता है? अथ शब्दानुशासनम, इससे इसका प्रारंभ होता है। तो महाभाष्यानुसारेण शब्दस्य परिभाषा अस्ति प्रतीत पदार्थ को ध्वनि शब्द है। तो यहाँ हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही है। अगला प्रश्न है हमारा, व्याकरण अध्ययनस्य उद्देश्येषु रक्षा उद्देश्यस्य अर्थः अस्ति। व्याकरण अध्ययनस्य उद्देश्येषु रक्षा उद्देश्यस्य अर्थः अस्ति लोपागम वर्ण विकाराणां ज्ञानेन वेदानां रक्षा, वेदानां व्याकरणस्य रक्षा, वेदेषु प्रतिपादितस्य ज्ञानस्य रक्षा या वेद ग्रंथानां रक्षा। कि, कि यहाँ व्याकरण अध्ययन से उद्देश्य और रक्षा जो उद्देश्य है उसका क्या अर्थ है? यहाँ पर हमारा उत्तर जो है वो प्रथम हो जाएगा सही। सॉरी, क्या होगा? लोप आगम वर्ण विकाराणाम ज्ञानेन वेदानाम रक्षा, कि जो ये फर्स्ट ऑप्शन है वो हमारा सही है कि रक्षा का उद्देश्य क्या हमें पता है कि जो व्याकरण है उसके हमारे जो मूलतः पांच प्रयोगन प्रयोजन जो है वो स्वीकार किए गए हैं। कौन से हैं? रक्षा, उहु, आगम, उसके बाद लघु और असंदेह है। ये जो है पांच प्रयोजन स्वीकार किए गए हैं, माने गए हैं, पांच प्रयोजन है ये। और इसमें से जो रक्षा है उद्देश्य, उसका क्या अर्थ है? लोप आगम वर्ण विकाराणाम ज्ञानेन वेदानाम रक्षा। तो इस तरह से हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। ये इससे अगला प्रश्न है हमारा, षट्सु वेदांगेषु प्रधान वेदांग वर्तते, कि जो छह वेदांग हैं उनमें प्रधान वेदांग कौन सा है? ज्योतिष, शिक्षा, व्याकरण या कल्प।
जो छह वेदांग हैं, ये तो हमारा यहीं से स्पष्ट होता है कि हमारे वेदांग कितने हैं, वो छह हैं। और वो कौन कौन से हैं? शिक्षा, व्याकरणम, छंदो, निरुक्त, ज्योतिषम तथा कल्पश्चेति षडंगानी वेदस्य आहु मनीषिणः। कि जो ये छः हैं, कौन कौन से? शिक्षा, व्याकरण, छंद, निरुक्त, ज्योतिष और कल्प, ये हमारे छह वेदांग है। और इनमें से भी प्रधान वेदांग कौन सा है? वो व्याकरणम है। क्योंकि व्याकरण के बारे में क्या कहा गया आपको पता है? मुखम व्याकरणम समृतम, कि जो वेद पुरुष का जो मुख है वो कौन है? व्याकरण है। इसी तरह से अलग अलग उसको भागों में बांटा गया है। जो शिक्षा है वो क्या है? शिक्षा घ्राणम तु वेदस्य, शिक्षा क्या है? वो नासिका है। और जो हमारे कल्प हैं उनको हस्तौ कल्पोत पठ्यते, कि कल्प को क्या कहा गया है? हाथ। शिक्षा को नासिका, कल्प को हाथ। क्यों कई बार हमसे ये पूछा जाता है। और व्याकरण क्या है वो हमने बता ही दिया है कि जो मुख है मुखम व्याकरणम समृतम, और जो निरुक्त है निरुक्तम स्रोतमुच्यते, कि जो निरुक्त है उसको स्रोत कहा गया है। और जो छंद है छंद छंदौ सॉरी छंद है पादौ तु वेदस्य, जो छंद है वो वेद के पैर हैं, वेद के पाद हैं, पैर हैं। और ज्योतिष है जो ज्योतिषामयनम चक्षु, ज्योतिष क्या है? नेत्र हैं। तो मुखम व्याकरणम समृतम, व्याकरण के बारे में क्या है? मुखम व्याकरणम समृतम। तो इस तरह से जो मुख्य प्रधान वेदांग जो है वो व्याकरण है। अगला प्रश्न है, पसपसः शब्दस्य अर्थ विद्यते, प्रस्तावना, उपसंहार, निष्कर्ष है या व्याख्या। पसपसः शब्दस्य अर्थ विद्यते प्रस्तावना। तो यहाँ हमारा पहला ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा कि जो पसपसः शब्द है उसका क्या अर्थ है? प्रस्तावना। अगला प्रश्न है हमारा, असंदेहार्थम च अध्ययन व्याकरणम इत्यस्य अभिप्रायः अस्ति। असंदेहार्थम च अध्ययन व्याकरणम इत्यस्य अभिप्रायः अस्ति मंत्रार्थ ज्ञाने असंदेहार्थम, देवता ज्ञाने असंदेहार्थम, छंदसः ज्ञाने असंदेहार्थम, स्वरतो वर्णतो वा निर्दोष शब्दस्य ज्ञानार्थम। जो असंदेहार्थ है उसके च अध्ययन व्याकरणम, उसके लिए व्याकरण का अध्ययन करना चाहिए इत्यस्य अभिप्राय अस्ति। इसका क्या अभिप्राय है? मंत्रार्थ ज्ञाने असंदेहार्थम या देवता ज्ञाने असंदेहार्थम, छंदस ज्ञाने असंदेहार्थम या स्वरतो वर्णतो वा निर्दोष शब्दस्य ज्ञानार्थम।
असंदेहार्थं च अध्ययनं व्याकरणम् इत्यस्य अभिप्रायः अस्ति स्वरतो वर्णतो वा निर्दुष्ट शब्दस्य ज्ञानार्थम। तो यहाँ हमारा कौन सा ऑप्शन सही है? फोर, स्वरतो वर्णतो वा निर्दुष्ट शब्दस्य ज्ञानार्थम असंदेहार्थम च अध्ययनं व्याकरणम इत्यस्य अभिप्रायः किमस्ति? स्वरतो वर्णतो वा निर्दुष्ट शब्दस्य ज्ञानार्थम। तो यहाँ हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, भवामी इत्यत्र दीर्घ विधायकम सूत्रम अस्ति। एकः सवर्णे दीर्घः, अचोणीति, अतो दीर्घो यही या अतो ये है। ये जो भवामी है यहाँ पर दीर्घ किस सूत्र से होगा? अकः सवर्णे दीर्घ से, अचोणीति से, अतो दीर्घो यहीं से या अतो ये से। भवामी जो है इसमें दीर्घ विधायक सूत्र कौन सा है? अतो दीर्घो यहीं। कि जो भवामी है, भवामी में हमारा किस रूप में सिद्ध होगा? ये लट लकार के उत्तम पुरुष के एक वचन के अंदर, लट लकार प्रथम सॉरी उत्तम पुरुष और एक वचन, भवामी वहाँ पर रूप सिद्ध होगा हमारा। वहाँ पर क्या है कि जो यहाँ पर हमारी भूसत्तायाम है उसमें यहाँ पर लट लकार है हमारा। उसके बाद यहाँ पर तिप्तस जी जो हमारा जो सूत्र है उससे मिप आदेश होगा। उसके बाद हमारा भू और प्लस मी शब्द बन जाएगा। उसके बाद यहाँ पर उसे तिंग सिद्ध सार्वधातुकम सूत्र सार्वधातुक संज्ञा होगी और यहाँ पर उसे कर्तृ सब प्रत्यय से सॉरी सूत्र से सब प्रत्यय होगा। तो यहाँ पर भू सप और मी। उसके बाद यहाँ अनुबंध लोप से बन जाएगा भू ए और मी। और यहाँ पर उस सार्वधातुक संज्ञा होने के बाद सार्वधातुक आर्धातुक जो सूत्र है उससे उकार को ओकार हो जाएगा, भो ए और मी। और फिर ओ को एचो या वाया वह सूत्र से ओकारस्य स्थाने अव आदेश है, ओकार के स्थान पर अव आदेश हो जाएगा। तो भव आ और मी। उसके बाद अतो दीर्घो यही सूत्र जो है उससे वकार उत्तरवर्ती जो आकार है उसको दीर्घ होगा और उसके बाद मिलाने के बाद हमारा जो है वो भवामी बनेगा। तो यहाँ पर हमारा जो है अतो दीर्घो यही, इससे दीर्घ विधायक सूत्र है, इससे भवामी में दीर्घ होगा वकार उत्तरवर्ती जो ए है उसको। तो अगला प्रश्न है हमारा, पंचमी भयेन इति सूत्रस्य केन समासेन संबंधः? पंचमी भयेन इति सूत्रस्य केन समासेन संबंधः? द्वंद्वेन, तत्पुरुषेण, कर्मधारयेन या बहुव्रीहिणा?
पंचमी भयेन जो सूत्र है उसका तत्पुरुष समास के साथ संबंधित है। तो यहाँ पर हमारा सेकंड ऑप्शन जो है वो सही है कि पंचमी भयेन इति सूत्रस्य केन समासेन संबंधः है, तत्पुरुषेण। तो यहाँ हमारा जो सेकंड ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, आत्मनेपदे लिंग लकारे झ स्थाने क आदेशः भवति। आत्मनेपदे लिंग लकारे झ स्थाने क आदेशः भवति, अट, अंति, रन या अत। कि आत्मनेपद में लिंग लकार के अंदर झ के स्थान पर क्या आदेश होगा? आत्मनेपदे विधिलिंग लकारे झ स्थाने क्या आदेश भवति, अट, अंति, रन या अत। तो यहाँ पर हमारा जो रन है वो सही होगा। तीसरा ऑप्शन जो है वो हमारा सही है, क्योंकि जैसे हम एक शब्द रूप ले, एक धातु रूप लेते हैं कोई भी, जैसे एधे रन है, एधे रन, ये कहाँ पर सिद्ध होता है हमारा विधिलिंग लकार के प्रथम पुरुष के बहुवचन के अंदर। तो यहाँ पर झ के स्थान पर रन आदेश होगा, वो किससे होगा, झस्य रन सूत्र से। तो इसलिए यहाँ पर क्या रूप बनेगा, एधे रन। तो यहाँ पर हमारा कौन सा सही हो जाएगा, तीसरा। और सूत्र अगर कोई पूछे हमसे तो कौन सा होगा, झस्य रन, जिससे झ के स्थान पर रन आदेश होगा। तो अगला प्रश्न है हमारा, आतोंगितः इत्यस्य अर्थः विद्यते। आतोंगितः इत्यस्य अर्थः विद्यते इणः परो य इट् स्यात्, लोट् उत्तमस्य एते ए स्यात्, लोट् एकारस्य आम स्यात् या अतः परस्य गीताम आकारस्य ईय स्यात्। कि जो आतोंगित है इससे इसका क्या अर्थ है? आतोंगितः इत्यस्य अर्थः विद्यते, तो यहाँ हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, चौथा, अतः परस्य गीताम आकारस्य ईय स्यात्। कि आतोंगिता इसका अर्थ क्या होगा, अतः परस्य गीताम आकारस्य ईय स्यात्, कि जो आकार है उसको ईय हो जाएगा। तो आतोंगिता है इसका अर्थ है हमारा फोर्थ ऑप्शन सही है, अतः परस्य गीताम आकारस्य ईय स्यात्। अगला प्रश्न है हमारा, व्याकरणस्य परिभाषा अस्ति। व्याकरण की क्या परिभाषा है? व्याक्रियन्ते शब्देन इति व्याकरणम, व्याक्रियन्ते सूत्रेण इति व्याकरणम, व्याक्रियन्ते वृत्तिभिः इति व्याकरणम या व्याक्रियन्ते शब्दा अनेन इति व्याकरणम। कि यहाँ पर व्याकरण की कौन सी परिभाषा सही है?
यहाँ पर हमारा जो फोर्थ ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। कौन सा? व्याक्रियन्ते शब्दा अनेन इति व्याकरणम। तो व्याकरण की परिभाषा क्या होती है? ये तो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है कि व्याक्रियन्ते शब्दा अनेन इति व्याकरणम। तो यहाँ हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, द्विगुश्च इति सूत्रेण कस्य समासस्य निर्देशो भवति? द्विगुश्च इति सूत्रेण कस्य समासस्य निर्देशो भवति? तत्पुरुषः है, अव्ययीभाव है, बहुव्रीहि या द्वंद्व है। कि द्विगुश्च जो सूत्र है उससे किस समास का निर्देश होता है? तत्पुरुष, अव्ययीभाव, बहुव्रीहि या द्वंद्व समास। यहाँ पर हमारा ऑप्शन सही होगा पहला, तत्पुरुष है, क्योंकि द्विगु से जो द्विगु है वो द्विगु और कर्मधारय है, ये तत्पुरुष के ही भेद हैं, तो इसलिए यहाँ पर हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? पहला तत्पुरुष है, क्योंकि तत्पुरुष के अंतर्गत ही हैं। तो द्विगु से इस उत्तर से किस समास का निर्देश होता है? तत्पुरुष है। तो अगला प्रश्न है हमारा, कन्यायाः कनीन च इति सूत्रेण प्रत्ययो विधीयते। कन्यायाः कनीन च इति सूत्रेण प्रत्ययो विधीयते ढक, अण, यत और कयप। कन्यायाः कनीन जो सूत्र है इनसे कौन सा प्रत्यय होता है? अण प्रत्यय। यहाँ पर अण प्रत्यय यानी कि सेकंड ऑप्शन हमारा सही होगा। और इससे जो कौन से, जैसे कुंती और सत्यवती, कुंती सत्यवती, इस तरह से जो रूप है वहाँ पर अण प्रत्यय से होकर वहाँ पर सिद्ध होगा। अगला प्रश्न है हमारा, प्रायण उत्तर पद प्रधान है समास अस्ति। प्राय उत्तर पद प्रधान समास होता है, केवल समास है, अव्ययीभाव समास है, तत्पुरुष समास है या बहुव्रीहि समास है। उत्तर पद प्रधान समास होता है तत्पुरुष समास है, कि जिसमें उत्तर पद प्रधान होता है वो कौन सा समास होता है? तत्पुरुष समास। यहाँ पर हमारा थर्ड ऑप्शन जो है वो सही है कि अगर हम अव्ययीभाव की समास की बात बात करें तो यहाँ हमारा पूर्व पद प्रधान होता है, यहाँ हमारा पूर्व पद, यहाँ उत्तर पद तत्पुरुष के अंदर और बहुव्रीहि के अंदर अन्य पद प्रधान होता है। तो हमारा प्रश्न जो है कि उत्तर पद किसके अंदर प्रधान होता है समास में, वो होता है तत्पुरुष समास में। अव्ययीभाव समास में पूर्व पद, तत्पुरुष में उत्तर पद और बहुव्रीहि में अन्य पद प्रधान होता है। अगला प्रश्न है हमारा निर्मक्षिकम पदस्य समास विग्रह स्यात्। निर्मक्षिकम पद जो है उसका समास विग्रह क्या होगा? निर्गतः मक्षिका यस्मात् सः, नास्ति मक्षिका यस्य सः, मक्षिकाणाम अभाव है या मक्षिका अपि नास्ति यस्मिन् तत्। निर्मक्षिकम जो पद है उसका समास विग्रह होगा मक्षिकाणाम अभाव है, यानी कि मक्खियों का अभाव। निर्मक्षिकम मक्षिकाणाम अभाव है। अव्ययीभाव समास के अंतर्गत यहाँ पर हमारा होगा मक्षिकाणाम अभाव है, निर्मक्षिकम। अगला प्रश्न है हमारा सांख्य कारिका का रचयिता कौन है? सांख्य कारिका का रचयिता कौन है? उदयन, ईश्वर सेन, ईश्वर कृष्ण या ईश्वर नंदिन। सांख्य कारिका का रचयिता कौन है? सांख्य कारिका का रचयिता कौन है? सांख्य कारिका के रचयिता हैं ईश्वर कृष्ण। यहाँ हमारा जो थर्ड ऑप्शन है वो सही है। और ये एक सांख्य दर्शन का है, तो सांख्य दर्शन हमें पता है समस्त भारतीय दर्शनों में एक अत्यंत ही प्राचीन दर्शन है और इस दर्शन के जन्मदाता महामुनि कपिल हैं और सांख्य कारिका के रचयिता हैं ईश्वर कृष्ण। और सांख्य दर्शन के अंदर जो है 25 तत्वों को अंगीकार किया जाता है और उनकी मीमांसा भी बड़े ही अच्छे ढंग से इसके अंदर की गई है वो सांख्य कारिका में। और इसके रचयिता हैं ईश्वर कृष्ण और इसको सप्तति कारिका भी कहते हैं। अगला प्रश्न है हमारा भूधातोः लोट लकारे प्रथम पुरुषस्य एक वचनस्य रूपम स्यात्। भू धातु के लोट लकार के प्रथम पुरुष के एक वचन में कौन सा रूप होगा? भवन्तु, भवतात्, भवताम या भावथात। यहाँ पर हमारा ऑप्शन सही होगा भवतात्। सेकंड ऑप्शन जो है वो हमारा सही होगा, क्योंकि यहाँ पर कहीं सोच रहे होंगे कि भवतु रूप बनता है, भवतु भवताम भवन्तुम जो कॉमनली याद करते हैं, लेकिन भवतु और भवतात् जो है वो विकल्प से यहाँ पर बनते हैं दोनों। अगर भवतु यहाँ पर नहीं है तो हमारा कौन सा होगा? भवतात्, क्योंकि लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में दोनों जो हैं वो रूप बनते हैं, भवतु और भवतात्, क्योंकि यहाँ पर तुहयोस्तातंग शिष्य अन्यत्र जो सूत्र है वो विकल्प से तू के स्थान पर तातंग आदेश करता है। तो जहाँ तातंग आदेश हो जाएगा वहाँ पर भवतात होगा और जहाँ नहीं होगा वहाँ पर भवतु रूप बनेगा। तो इस तरह से यहाँ हमारा फोर सेकंड ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, भवतात। अगला प्रश्न है, एद धातु विधिलिंग लकारे प्रथम पुरुष से द्विवचने रूपम अस्ति। एद धातु के विधिलिंग लकार के प्रथम पुरुष के द्विवचन में कौन सा रूप बनेगा? एधेताम, एधेताम, एधेयताम या एधिसाताम। एद धातु विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष द्विवचन के अंदर हमारा इधेयाताम ये रूप बनेगा। यहाँ पर हमारा थर्ड ऑप्शन जो है वो सही है, क्योंकि हमारे विधिलिंग लकार के अंदर रूप चलते हैं एधेत, एधेयाताम, एधेरन, एधेथा, एधेयाथाम, एधेध्वम, एधे, एधेवही और एधेमही। तो यहाँ पर हमारा अगर हम प्रथम पुरुष के द्विवचन की बात करें तो उसमें बनता है हमारा एधेयाताम। यहाँ पर हमारा जो रूप बनेगा वो एधेयाताम होगा। तो यहाँ थर्ड ऑप्शन जो है वो हमारा सही है। अगला प्रश्न है हमारा, आशीषी लिंग लकारे मध्यम पुरुष से द्विवचने भू धातु रूपम किम। आशीषी लिंग लकार में मध्यम पुरुष के द्विवचन में के अंदर भू धातु का कौन सा रूप होगा? भूयास्ताम, भूयास्तम, भूयास्व या भूयास्त। यहाँ पर हमारा ऑप्शन सही होगा सेकंड, भूयास्तम, क्योंकि अगर आशीषी लिंग की बात करें हम तो उसमें हमारे रूप चलते हैं भूयात, भूयास्ताम, भूयासुः, भूया, भूयास्तम, भूयास्त, भूयासम, भूयासु और भूयास्म। तो इस तरह से अगर हम मध्यम पुरुष द्विवचन की बात करें तो वहाँ भूयास्तम हमारा रूप जो है वो सिद्ध होगा। अगला प्रश्न है हमारा, पौर्दुपदात सूत्रेण प्राप्त है शब्द वर्तते। पौर्धुपदात जो सूत्र है उससे प्राप्त शब्द है लभ्यम, लब्धम, लब्धुम या लब्धितम। पौर्धुपदात सूत्र से प्राप्त शब्द होगा हमारा लभ्यम। पहला ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा, लभ्यम। अगला प्रश्न है हमारा, गर्गाधिभ्य सूत्रेण निष्पन्नः शब्दः अस्ति। गर्गाधिभ्य सूत्रेण निष्पन्नः शब्दः अस्ति। गर्गाधिभ्य जो सूत्र है उससे कौन सा शब्द जो है वो सिद्ध होता है, बनता है? गर्गा, गार्ग्यः, गार्ग्यायणः या दाक्षी।
यहाँ पर हमारा सेकंड ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, गार्ग्य। गादिभ्य जो सूत्र है उससे गार्ग्य शब्द बनता है। इस तरह से ये हमारा जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ का भाग था ग्यारहवां, तो इस तरह से सॉरी ये हमारा ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ का जो है वो ग्यारहवां भाग था, सॉरी बारहवां। तो इस तरह से हमारे इससे पहले ग्यारह भाग हम कर चुके हैं, तो उनके लिए प्लेलिस्ट बना दी गई है। और इसके अलावा जो बच्चे हैं वो हमसे सोशल मीडिया से भी जुड़ सकते हैं। आप फेसबुक पर मुझसे मुझे ज्वाइन कर सकते हो, जिससे कि जो भी वीडियोस हम बनाते हैं उसके लिंक आपको इंस्टेंटली प्रोवाइड हो जाएं, तो आप फेसबुक पर मुझे ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा आप हमसे ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हो। और एक जो अगर आप यूट्यूब पर हमें सर्च करते हैं तो आप हैशटैग murarilalkaushik करके या murarilalsanskrit से आप मुझे सर्च कर सकते हो। जितने भी वीडियोस हमारे द्वारा बनाई गई हैं तो हैशटैग murarilalsanskrit के नाम से आप मुझे सर्च कर सकते हो। इसको ऐसे लिखना होगा आपको, हैशटैग मुरारी, बिना किसी स्पेस के आपको लिखना होगा murarilalsanskrit, बिना स्पेस के। तो जितनी वीडियोज़ हैं आपकी वो आपको मिल जाएंगी एक साथ। आपको कुछ नहीं सर्च करना, सिर्फ हमारे यूट्यूब सर्च के अंदर जाकर murarilalsanskrit के नाम से सर्च करना। तो जितने भी पार्ट है हमारे मॉक टेस्ट के या अन्य वीडियोज़ जो बनाई गई है मेरे द्वारा, वो सभी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी। लेकिन उसके लिए स्पेलिंग आपको प्रॉपरली होना चाहिए कि जैसे मुरारी लाल ये है और यहाँ पर आप संस्कृत लिखेंगे, लेकिन ये सब बिना स्पेस के होगा। हैशटैग करके आप उसको सर्च कर सकते हो या गूगल के अंदर भी आप उसे हैशटैग murarilalsanskrit के नाम से सर्च कर सकते हो। तो इस वीडियो को देखने के लिए सभी का धन्यवाद। नमस्कार, राम राम, शुभ रात्रि। और आप सभी जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं ugc net जुलाई 2020 के लिए, उन सभी को अग्रिम शुभकामनाएं। तो अपनी तैयारी जारी रखें। एग्ज़ाम कब होगा, कैसे होगा, उसके विषय में ना सोचें अभी, उसको आप भूल जाएं दूसरे विषयों को। तो सिर्फ अपनी तैयारी पर आप ये मानकर चलें कि हमें नियत तिथि पर हमें अपना एग्ज़ाम देना ही है। तो धन्यवाद, शुभ रात्रि।